गणतंत्र दिवस के दिन जब किसानों की रैली निकलने की बात हो रही थी, ट्रैक्टर रैली की बात हो रही थी तो अलग-अलग राय सामने आ रहे थे लेकिन एक राय, एक सोच ये सब की थी कि अगर तिरंग्ये लगा कर ट्रैक्टर पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो क्यू नहीं किसी नहीं सोचा था जो मंजर गणतंत्र दिवस के दिन देखने को मिला वो मिल भी सकता है हमारे साथ इस समय वीम सिंग सायोजक अखिल भारतिय किसान संघर्ष समनवय के जुड़ रहे हैं वीम सिंग जी ये आप लोगों की ग्यारिंटी से बिलकुल अलग तस्वीर थ गया है जिस हारोप में आपको शामिल किया गया है क्या कहना चाहेंगा देखिए ऐसा है मैं अखिल भास्ते किसान संघर्ष समय समयती की तरफ से नहीं राष्ट्रे किसान मदो संगठन के सेयोजक होने के ना थे जो गाजीपुर में हम लोग बैठे थे आप से बात करना चा बात होई तो हम ने कहीं अगर इसमें जो परिवार गाजीपुर का है दिक्कत ना आए तो राकेश टिकैट से भी बात की हम लोग ने कि भाई इसमें हम लोग एक ही तरह चलेंगे और ये फॉलो करेंगे पर कहीं ना कहीं वहाँ जब उनने कह दिया कि नहीं ठीक है हम सब फ बाता है हम से भी वाता करो तो सुबह 11 बज़े का समय था जब 11 बज़े आए तो मालुम चला 10 बज़े पहले ही लोग निकल के बारिया तो उस पर ठेस पहुंची और सब को ठेस ये पहुंची के सम्विधान जिस दिन हमारा घोशित हुआ था बना अलग था पर कॉंस्ट्य चास के अंदर 26 जन्वरी को था और रिपब्लीक दे के उपर जो जंडा हमारा वहां फर आया जा रहा था उस जंडे के बदले वहां पर कोई और जंडा लगाया गया उससे सब कुछ ठेस पहुंची और उसी कारण हम लोग ने अपनी मीटिंग लोगों ने करी इत्मा मैं आ रहा था वहां पर आप से कहा न मेरे खिलाफ भी हुई है और मैं चाहता हूं मेरे समय जितने लोगों के खिलाफ हो यह पूरी इंक्वायरी हो और जो उसमें दोशी पाए जाए सक्से सक्त कारवाई की जाए ज़रूर और वही पर ही जहां प्रसाशन से गलती हुई है कि जो धंडा फिराएगा उसको इतना इनाम दिया जाएगा आपने क्यों नहीं किया वहाँ पर पूरे के पूरे करके और जो गिल्टी हो सक्से सक्स कारवाई होनी चाहिए क्योंकि ये आम सधारन बात नहीं है रिपब्लिक डे हम सब के लिए गर्व का दिन है मर्यादा के अंद पी की बात भी नहीं आ रही है और अगर ऐसा काम हो रहा है तो हमें इसके अंदर रहने का कोई और बाहर से सपोर्ट देने का भी कोई और वियम सिंग जी आज मेरी मुलाकात ऐसी पुलिस वालों से हुई है उस महिला से जिसे घेर कर पीटा गया था पसलियां तूटी हुई है उस लड़की की एक गैलिंटरी मेडल विनर है जिन्होंने आंटी टेरर बहुत ऑपरेशन किये हैं लेकिन आज सर में तलवार की चोट लेकर वो अस्पताल में भरती है आप कुछ कहना चाहेंगे उन सब से किसानों की मांगों के साथ सब हैं सब चाहते हैं किसका समाधान निकले लेकिन वर्दी के पीछे भी तो इनसान ही है हम अगर अपनी बात करते हैं वो अपनी ड्यूटी करते हैं जैसे हम कहते हैं जै जमान जै किसान ऐसे नहीं कहते हैं ये केवल नारा नहीं रहे अगर एक दुस्रे की इज़त करना नहीं सीखेंगे काम नहीं चलेगा उन ने वही किया जो अड्वाइजरी में था एक इंच आगे पीछे नहीं किया और उसके बाद मैं कहा रहा हूँ जांच करो ना अगर हम दोशी हो हमको भी जेल भेजो हमको भी जेल भेजो सबसे पहले भेजो पर इतना मैं जरूर कहना चाहूंगा हमारी परेग में हजारों ट्र खिराफ भी करिए पर हम जरूर चाहेंगे ये जो आंदोलन था ये आंदोलन किसानों का है और किसान चाहता है अपनी MSP की गैरेंटी ये आंदोलन आज का नहीं है बीस साल से बीस औक्टूबर दो हजार से चल रहा उत्तर प्रदेश में आंदोलन जिसे आपको मालूम है आ ऐसे ही इस आंदोलन को ये मत सोचे खत्म हो गया है इसको फिर से रूप रीग्रूप करके हम लोग जो है ठंके तरीके से फिर से उठाकर और किसानों को घर में फाइदा दुख कराने का अन दाता को जीवन दाता के तौर पर ही देखना सब पसंद करते हैं हिंसा की ऐसी तस चीत करने के लिए